वेलकम वन सेगें आज बात करेंगे बच्चे लोग अभी का जेनरेशन का जो बच्चे लोग है उलोग ज्यादा तर हम लोग अगर उन्हों के साथ बात करें या फिर उन्हों को थोड़ा सा ध्यान दें जादातर परसंटेज जो है अभी का टाइम का बच्चे लोग का जादातर वोग कहीं न कहीं डिप्रेस्ट है अपने जिन्दगी में वोग कहीं न कहीं खुस नहीं है बहले वो बच्चे साइथ अपना वो चीज वो जो सोच है उसको जाहिर नहीं कर पाता है या फिर उस सामने लाते हैं जाहिर करते हैं तब कुछ और तरीके से आता है या वो अपने अपने आपको नसे में अडिक्ट कर लेता है या फिर कोई गलत रस्ते में चला जाता है या फिर वो कोई ऐसा काम कर लेता है जब उते हो जाता है यह सच्छाई है हम लोग इसको जुटला ने सकते हैं कि हम लोग सब कोई अपना फैमली में पर आजपर उस में कहीं पर अगर हम थोड़ा सा नज़र घुमा के देखें हमें इस तरह के बच्चे लिए जाने हो कहीं न कहीं हमें सब्सक्राइब जादा तर लिए परसेंटेज जो है अभी का बच्छे लोग का वह लोग हमेशा कहीं न कहीं हो जिन्दिगी में नाखुस है कि आयां हर्षय को ओ सब्सक्राइब हुआस से कुछ अपना अपना जो हो सोचे अपना जो फिल्मिस उसको एक्ष्प्रेजने कर पाते हैं उन नहीं बोल पाते हैं, देखे, हम लोग जब बच्चा घर पे पैदा होता है, जब छोटा बच्चा पैदा होता है, जब आता है दुनिया में, सब कोई बलते हैं, अरे देखो, देखो, मापे गया है, अरे देखो, बाग पे गया है, कोई बलते हैं, दादा पे गया है, तो क्या सोचते हैं? देखा, मेडा बेटा है, तो अगर कुछ गलत काम किया है, कहीं से मारा मारी करके आया, या गाली करके आया, या जिन्दिगे में ऐसा कोई मोड आया, जहां पर वो आपका देखरेक नहीं किया, या फिर किसी भी तरह से आप अगर उससे नाखूस रहें, तो क्या बोलते हैं? देखा, बाग पे गया होगा, या भी मार पे गया होगा, या किसी और का नाम ले लेते हैं, दिखना ऐसा बात नहीं हो, बच्चे मासूम होते हैं, जब बच्चे लोग छोटे रहते हैं, उनलोंका माइन पुरा खाली रहता है, जो देखता है नहीं सीखता है, जब बच्चे छोटे रहते हैं, हम लोग उसको बहुत प्यार से रखते हैं, अपने पास इतना वक्त होता है कि उनलोंके लिए वक्त निकाल के देते रहते हैं, जैसे धीले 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 बच्चा बड़ा होता है, हम लोगे पास उनके लिए वक्त का कमी हो जाता है, जब बच्चा कुछ भी रहता है, कुछ भी सेर करने के लिए अपना जिन्दीगी में, स्कूल में ऐसा कोई बातचीत, या पिर टिम्शन में या भी कहीं पे सोचें, अगर वो ज्वाइन किया है, कहीं पे भी, वहां पे इस तरह के कुछ भी बातचीतर है, आपस उनके लिए चाहता है, साहत हम लोग पापा के पास जाओ, पापा बते हैं ममी है ना ममी देख लएगे, बच्चे पास वक्त नहीं होता है, यही बा जो भी देखना देखो, सोचे हम लोग किस तरह से उससे दूरी बनाते हैं, दीरे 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 ये दूरी जो है एक गाप बढ़ते जाता है, एक ऐसा टाइम आता है जब गाप पूरानी होता है, क्योंकि उस गाप में बच्चा किसी और को जगा दे दिया है, या कोई दूपे कि क्युंकंक्य हम लोग अपने लाइन में इत्व बेसी होगा इसलिए अपना वह चीज और नहीं कर आता है कि उस दूस्तिम बच्च लोग के साथ दोस्ति बनाये रखना है देखिए जब बच्चा कम से कम 12-14 साल का एच में आता है तब उसके उपर सासर में ही चाहता है तब आपको उसका दोस्त परना चेखिए उसका उसके साथ हर चीजों को सेयर करना चेलिए ताकि बच्चा कभी भी कोई भी ऐसा चीज ना हो जो आप से छुपाए क्योंकि तब क्या ना उनलों का बॉड़ी में बहुत सरे हॉर्मोनिस हॉर्मोनल चेंजेज होता है उसका थौट में उसका सरीर में उसका सोच में हर एक उस चेंजेज के टाइम में हम लोगों सही रस्ता दिखाना जरूरी है अगर उस टाइम में हम लोग अगर सही गाइडन्स नहीं देंगे सही तरह से अगर गाइड नहीं करेंगे तो बच्चे लोग बीगर जाते हैं तब बीगरने के बाद अगर हम लोग एक दूसरे को पोसेंगे फायदा नहीं है। इसलिए हम लोग वक्त रहते चीजों को संभाल ले। जब बच्च इस तरह का स्टेज में आता है जब उसको सही में दोस्ती, दोस्त का ज़रूरत होता है, उस टाइम हमें हाथ नीग चुडाना है। जितने भी हम बीजी सेडूर की हुना रहे उस सेडूर में से वक्त निकालके बच्चे को देना है। यह अपना काम यह भूलना है और उस वक्त निकाल के बच्चों को देखे सही तरह से हमेशा बातचीत करके जो भी उसके जिंदीगी में उतार चराव हो रहा है इस तरह से आप उसको प्लोज जाहिए और आप उसको सही सलावी ताकि उसका फीचर और खुद अपना फ्यूचर सही तरह से सही हातों में रहे क्योंकि एक टाइम आता है जब जितना भी पैसा क्यों न रहे अपने पास बच्चे का ज़रूरत पड़ता है एक एज ऐसा आता है जब अपनों का ज़रूरत होता है उस टाइम में बच्चे आपसे मुन न होए यह बात अमें द्यार रख रहा है इसे लिए हमारे बच्चीनों हमारे घर में सही तरह से परणवरेस होना हैं जरी वक्त उन्हें देना चाहिए और सही तरह से उनके विचार में अपना सोच डालना है अपने आपको उसमें ढालना है ताकि बच्चे हर चीज आपसे सेयर करें यह नहीं भूलना है अज जादा तर हम देखते हैं बच्चे लोग टीनजर एज में सुसाइट करते हैं या फिर ऐसा-इसा कोई चीजों में फंस जाते हैं जहां से निकाल के लाने बहुत मुस्कीब हो जाता है यह नहीं करना है यह चीज को आनी नहीं देना एक जिल्दीगी में क्या क्योंकि बच्चे देखा जाए तो हमारे लिए एक बोतिन धन संपति इसी तरह का है, बैंक में जितना भी पैसा रहले अपनों का जरुवत पढ़ता ही इसलिए जब हमें ज़रूत पड़े बच्चे हमेशा मुना मुने यह बात हमेशा याद रखना है और हमेशा उनके उनको कभी भी किसी दूसरों के साथ कंपैर नहीं करें पेरेंस लोगों से मुझे बहुत ही में रिक्वेस्ट करना चाहती हूं का यह हम चाहिए खक्याँ कि कुई भी बच्च कोई भी भी शहीडिखी में रॐसों भी चीज में अचबना है उनको आग को पतिके अगर हम चाहेंगे कि मुझे अ गरना है यह द्चिनियर बनार Mेना उनका पणिप नहीं पै अपना सोच को अगर उस पर थौपिंग नहीं होता है, नहीं होता है, यह बात को हमें समझना है, कि हर एक बच्चा में कोई ना कोई टैलेंट छुपा हुआ होता है, कोई बच्चा बीना टैलेंट का नहीं होता है, तो as a parent हमें उस चीज़ पर ध्यान देना है, कि वो बच्च में क्या टैलेंट है उस टैलेंट को हमें बाहर लाना है कोई पढ़ा है पढ़ाय में अच्छा होई सकता है कोई स्विमिंग में अच्छा हो सकता है कोई फुटबॉल में अच्छा हो सकता है कोई गेमिंग में अच्छा हो सकता है तो इस टैलेंट को हमें जानना है उसमें में दोरे सब डॉक्तर बने सब इंजिनियर बने ऐसा पॉसिबल नहीं है इसलिए कभी किसी के साथ कंपैंड नहीं करें पता है मैंने अपने जिन्दीगी में इस तार के बहुत लोग देखे हैं मैं लुओनें अगर को यह अगोट तो कि ऑफल्दीशन होता है को यह थर्ड रेंक कर गया फॉस्ट रेसे के लास्ट वाला एयर में तो इस यह मैं अगर फॉस्ट से कि में अगर आगा है आगा बहुत करा थोटार सुना पड़ता है पापा से ममी से अरे तुने मेरा नाग काड़ दिया तुने ये कर दिया वो कर दिया मैं क्या मुमू दिखा हूँ उसका परसेंटेज इतना जादा है इसका एतना है एक बात में गोलते हूँ डिगरी जो है न फाइलों मे रह झाती है, दिगरी साथ नहीं देता है, जिन्दीगी में दिग्री फाइल में रह जाते हैं बच्चे बच्चा अपने आपको अगर केपबल बना ले अगर एक स्मार्ट तरीके से अपने आपको बढ़ा करें और किसी भी लाइन में सक्सेस हो सकता है आप जबर्दस्ती अपना थोट उसमें नात हो गए यह मेरा रिक्वेस्ट है बच थोड़ा दूरी में मतलब एक बुज़र्ग इंसान है उसका एज कम से कम 45 है अभी जब हम चोटे थे तब सर में सुनते हैं बढ़ा ही दिखाय में बहुत अच्छा था लेकिन उसके ममी पापा हमेसा कंपार कर देते थोड़ा से मांक्स अगर कम आ जाता था था थोड़ा से लेकिन थर्ड में का आता था वो रैंकिंग से गीर गीर के गीर के पेल होता सुरू कर दिया और जो उसके पीछे थे वो लोग काफी आगे निकल गये काफी आगे निकल आज वो लड़का पागल जैसका होता रहता है सोचे और उसके पीछे जो है आज हमी लोग का डॉक्टर एक जमुझ से उसी का दोस्त दॉक्तर है तो कभी भी अपने बच्चे को पंपार नहीं करें कभी भी नहीं करें कि वो अगर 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 परफॉर्म करके वो अपना अगर बेस्ट दे रहा है तो आप उसको पुश करेंगे तो बच्चा जो भी है वो जिस तरह से आगे जा रहा है जानी पाए हो पीछे आ जाएगा यह बात में ध्यान देना है देखिए हम लोग कोई भी जानवर को अगर हम लोग चिलाते डाखते हैं तो वो क्याना डर जाता है डर के मारे छुप जाता है या फिर उसी त इस तरह का लाइप पसंद नहीं उनको पढ़ाए लिकाए पसंद है या पर सिंगिंग पसंद है या कुछ और पसंद है हम लोग चाहे तो अपने बच्चे लोगों को जो भी फिल्ट में वो लो बेस्ट है उसमें आगे लेके जा सकते और लो बहुत नाम कर सकते बहुत सक् है अब कभी भी किसी और के साथ नहीं करें अपना बच्चे का महत्वों को समझे जालो को समझे अपना जिंदगी में उसको समझे उसका सही दोस्त बने और अपने बच्चे को अपने हिफाजित हातों में लगे ताकि बच्चा भटक ना जाए कल देरी ना हो जाए आप कि बनोगे या फिर चड़ी उठाओगे तो वो उसे रस्ता नहीं है ज्यादा सासन भी उसे रस्ते से पटकाई अगर आपका और उसका सहीं बॉंडिंगे सहीं दोस्ती है तो कभी बच्चा आपके हाथ से में ही निकलेना यह बात जाए जाए आए आज के लिए इतना ही यह लो रिख नहीं है जो